Hi everyone, I am Arun Vashisht, once again I am back. और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि इंट्रोडक्शन में कौन सी ऐसी गलतियाँ होती हैं जिनकी वजह से हो सकता है कि आपका वो बैंड स्कोर ना आ रहा हो जो आपको IELTS Writing में चाहिए, और हो सकता है कि आप जल्दी एग्जाम देने वाले हैं, सो ये गलतियाँ आप ना करें अगर आपको सेवन प्लस बैंड स्कोर चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि Arun writing library 7 plus ये कोर्स अगर आप पूरा ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड करके Arun IELTS classes, वहाँ पर Arun writing library 7 plus को आप ज्वाइन कर सकते हैं for your desire band score. Let's begin. सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करेंगे कॉमन मिस्टेक्स की। कौन सी ऐसी मिस्टेक्स हैं जो अक्सर स्टूडेंट्स राइटिंग में सबसे पहले जब इंट्रोडक्शन को लिखते हैं तो कौन सी ऐसी मिस्टेक्स हैं जो करते हैं जिनको आपको अवॉइड करना है। ओके, सबसे पहले कॉमन मिस्टेक नंबर वन, यहाँ पर हम लोग बात करेंगे। जैसे देखिए आपने देखा होगा बहुत सारे स्टूडेंट्स इस तरीके से लिखते हैं, हो सकता है आप भी लिखते हो, writing the wrong general background statements. बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं कि जिनको लगता है कि जनरल बैकग्राउंड स्टेटमेंट्स से शुरू करके उनकी जो राइटिंग है, उनकी जो इंट्रोडक्शन है वो बहुत इंप्रेसिव हो जाती है, तो यहाँ पर ये इंप्रेस करने की कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा कि आप लिख भी सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर मिस्टेक क्या होती है कि वो जो जनरल स्टेटमेंट आप लिख रहे हैं, कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन से वो मैच नहीं करती है, तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप जनरल बैकग्राउंड स्टेटमेंट हर ऐसे में लिखें। There are no marks for being interesting और एंटरटेनिंग। कुछ स्टूडेंट्स को लगता है कि शायद अपनी जो इंट्रोडक्शन है वो आपकी अगर इंटरेस्टिंग होगी, थोड़ी सी एंटरटेनिंग होगी, तो हो सकता है कि एग्जामिनर इंप्रेस होकर आपको बहुत अच्छा स्कोर दे दे, तो ऐसा नहीं है। इसके अलावा आपको बता दूं कि you don't have time, जो आपका टाइम है वो आपके पास, आपको पता होना चाहिए कि 40 मिनट्स हैं आपके पास टास्क 2 के लिए और 20 मिनट्स हैं आपके पास टास्क 1 के लिए। जैसे कि मैं अक्सर कहता हूं कि अपनी राइटिंग लाइब्रेरी के अंदर जितने भी मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं या फिर जब भी मैं राइटिंग की बात करता हूं तो आपको टास्क 2 हमेशा पहले लिखना चाहिए और टास्क 1 को बाद में लिखना चाहिए, क्योंकि टास्क 2 जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टास्क 1 से। नेवर यूज़ फ्रेजेस लाइक, बहुत सारे अब स्टूडेंट्स क्या करते हैं जब इंट्रोडक्शन को लिखते हैं तो उसमें nowadays, in the modern world या फिर इन मॉडर्न लाइफ, इस तरीके के फ्रेजेस यूज़ करते हैं, जिससे कि बहुत ज़्यादा आपको बता दूं कि जब ये आप बार बार लिखते हैं सो एग्जामिनर्स इनको जब बहुत बार बार इनको जब वो देखते हैं so they don't like it. So इन इस तरीके के फ्रेजेस को आप यूज़ ना करें। इसकी जगह पर आपको किस तरीके से शुरू करना चाहिए इंट्रोडक्शन को, कौन से फ्रेजेस यूज़ करने चाहिए नेचुरली, वो भी मैं आपको बताऊँगा। Common mistake number two, common mistake number two क्या है कि नो ओपिनियन और outline of main ideas. Opinion भी नहीं होता इंट्रोडक्शन के अंदर। इसका मैं एग्जांपल भी दिखाऊंगा आपको कि क्या मिस्टेक्स हैं, किस तरीके की मिस्टेक्स होती हैं। एग्जाम्पल क्वेश्चन भी हम लोग लेंगे इस वीडियो के अंदर। ओपिनियन भी नहीं है और आउटलाइन भी नहीं है। मेन आइडियाज़, मेन आइडियाज़ का मतलब यह है कि आपके बी पी वन और बी पी टू में ऐसा क्या होने वाला है वो आपका इंट्रोडक्शन में दिखना चाहिए। अगर वो नहीं दिख रहा है that means सो ये एग्जामिनर को कहीं ना कहीं स्ट्रगल करना होगा कि आपके B P one B P two में क्या होगा। सो यहाँ पर भी ये क्लियर नहीं हो रहा है। So your opinion must be clear. आपका जो ओपिनियन है वो एकदम क्लियर होना चाहिए throughout the whole essay. पूरे एसे के अंदर आपका जो ओपिनियन है वो आपका क्लियर होना चाहिए।
It becomes easier for the reader, क्योंकि ज-, जब आपका ओपिनियन बिल्कुल क्लियर होता है तो ये जो रीडर है, एग्जामिनर है, उसके लिए बहुत आसान हो जाता है कि जो आपके जो मेन पॉइंट्स हैं उनको वो बहुत अच्छे से समझ पाए। ओके, अभी बात करते हैं common mistake number third. Okay, so copying the question. अभी होता है कि ये वैसे बहुत कम होता है, लेकिन हो सकता है कि आप ये गलती करें। अगर आप कर रहे हैं तो आप इसको बिल्कुल ना करें। Copy the question statement. So question की जो स्टेटमेंट है उसको एज इट इज कॉपी करना, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको बता दूं कि it will be removed by the examiner. ये बिल्कुल एकदम से डिलीट कर दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा एग्जामिनर के द्वारा, और इसके आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिलेंगे, कोई भी पॉइंट्स आपको नहीं मिलेंगे अगर आपने क्वेश्चन लैंग्वेज को कॉपी किया। अभी आप कर क्या सकते हैं, देखिए आप कुछ वर्ड्स को कॉपी ज़रूर कर सकते हैं, कुछ वर्ड्स को आप फिर से यूज़ कर सकते हैं इंट्रोडक्शन में, क्वेश्चन में आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एज इट इज़ कॉपी करना ये बिल्कुल गलत होगा, इसके आपको कोई पॉइंट्स मार्क्स नहीं मिलेंगे। अभी हम लोग बात करते हैं बैड एग्जाम्पल। अभी यहाँ पर मैंने क्वेश्चन लिया है, in some countries the average weight of people is increasing and their levels of health and fitness are decreasing due to unhealthy diets. Do you agree? चलिए देखते हैं कि इंट्रोडक्शन का बैड एग्जाम्पल क्या है। Nowadays, increasing weight is a very controversial issue and it is a very important problem in the modern world. Okay, अब इसमें देखिए नाउडेज ये है यहाँ पर और यहाँ पर फिर से यूज हुआ है इन द मॉडर्न वर्ल्ड। इसका मतलब ये है कि ये आम बात यहाँ पर हो रही है, ये बार-बार रेपिटेशन में आता है। अगर मैं आपको बताऊं कि अगर मान के चलिए अगर एक एग्जामिनर एक दिन के अंदर 30 ऐसे रीड कर रहा है, एग्जामिन कर रहा है, चेक कर रहा है, तो मैं आपको गारंटी से बोल सकता हूं 20 से 22 ऐसे में ये वर्डिंग आपको मिलेगी। अगर आप भी यूज़ कर रहे हैं तो इसको यूज़ मत करें। इसके अलावा क्या यूज़ करना चाहिए उसके लिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। ओके, सो नेक्स्ट अब बात करते हैं एक और example, bad example, there is no denying that. ये भी मैंने देखा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स इस तरीके की लैंग्वेज को भी यूज़ करते हैं, इस तरीके के फ्रेजेस को भी यूज़ करते हैं कि there is no denying that. अभी होता क्या है कि कहीं भी यूट्यूब के ऊपर या फिर किसी टीचर ने सिखा दिया कि इन फ्रेजेस को आप यूज़ करके आप लिखना, आप, आप लिख सकते हैं और बहुत अच्छे से आपका बैंड स्कोर आ जाएगा, इसको आप कॉपी कर रहे हैं। नहीं, देखिए कॉपी तो कर सकते हैं लेकिन वो किसी ऐसे के अंदर कॉपी हो सकता है, किसी ऐसे के अंदर आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हर ऐसे के अंदर यूज़ ये नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए there is no denying that. अभी ये चीज़ भी यहाँ पर मैंने देखी कि I will discuss this, I will discuss the main reasons in my upcoming paragraphs. यहाँ पर क्या नहीं है, यहाँ पर ना तो आउटलाइन है और ना ही जो मेन आइडियाज़ हैं कि बी पी वन में क्या होगा क्या नहीं होगा, अभी यहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है। अगर आप ये गलतियाँ करते हैं तो आपको बता दूं कि जो राइटिंग के अंदर इंट्रोडक्शन है वो फर्स्ट इंप्रेशन है, और फर्स्ट इंप्रेशन को बोल सकते हैं जैसे लास्ट इंप्रेशन बोलते हैं, जैसे फर्स्ट इंप्रेशन के अंदर एग्जामिनर को पता चल जाता है कि आपका जो B P one, B P two और कंक्लूजन में क्या होने वाला है। अगर आपकी ये गलतियां होती हैं तो कहीं ना कहीं आप बहुत अच्छा इंप्रेशन नहीं आपका होता है अगर आप ये मिस्टेक्स कुछ करते हैं। सो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इसके अलावा आप प्रैक्टिस ज़रूर करें और अपने आंसर्स को ज़रूर लिखें। और नेक्स्ट फ्यूचर वीडियोस के अंदर Arun writing library के अंदर मैं बहुत सारी वीडियोस में आपको मैं दिखाऊंगा कि इंट्रोडक्शन को किस तरीके से आपको लिखना चाहिए, क्या आपको अवॉइड करना चाहिए, कौन से ऐसे मेरे स्ट्रक्चर हैं जिनको आप यूज़ करके सेवन प्लस बैंड स्कोर कर सकते हैं। अगर आप और भी वीडियोस देखना चाहते हैं राइटिंग के लिए खास तौर पर, तो उसके लिए आप मेरी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें Arun IELTS classes. अगर आपके पास एंड्रॉइड फोन है और अगर आपके पास आईफोन है तो उसके लिए आप डाउनलोड करें class plus application. ORG code मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन करूंगा J Z Q V W. और आप मेरी एप्लीकेशन में जाकर यहां पर Arun writing library आप देख पा रहे हैं, इसको आप ज्वाइन करें। और यहां पर आप देख सकते हैं कंटेंट के अंदर जितने भी वीडियोस मैं यहां पर अपलोड कर रहा हूं उन सभी की आपको यहां पर पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगे। जैसे ये इंट्रोडक्शन के बारे में है कि इंट्रोडक्शन आपको किस तरीके से इंट्रोडक्शन में आपको क्या कुछ करना चाहिए और क्या कुछ आपको नहीं करना चाहिए। और यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग ऑफ टास्क टू, यहाँ पर देख सकते हैं आप अंडरस्टैंडिंग ऑफ टास्क टू। और इसके अलावा आप यहाँ पर पार्ट वन में जब जाएंगे तो यहाँ पर आउटलाइन किस तरीके से आपको करनी चाहिए और आपको ऐसे भी आप, आप किस तरीके से आपको अपना ऐसे चेक करना चाहिए।
Talk about review your essay. आप एसे चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कहीं ना कर पाएं, एक एक वर्ड को प्रॉपर तरीके से चेक करते हैं। जैसे मैंने पहले बोला कि हो सकता है आप।
सो ये राइटिंग लाइब्रेरी के बारे में आपको एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पर लाइव क्लासेस भी होती हैं। हर हफ्ते दो हर हफ्ते हमारी दो लाइव क्लासेस होती हैं जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप गूगल मीट एप्लीकेशन डाउनलोड करके सबसे पहले आप इसको डाउनलोड करें।